हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको विस्की के खाली बोतल से साइट कोर्णर में रखने के लिए फ्लावर पोट से खाऊंगी उसके अंदर आप फ्लार लगा सकते हैं या फिर आप सोकेस में सजाने के लिए बला सकते हैं या उसमें एले डी लाइट लगा सकते हैं उसके लिए म और मैं आज आपको वाइट एंड ब्लैक कलर तो ही कलर से काम करना सिखाऊंगी और हमें एक सिंपल ब्रारिक ब्रेश चाहिए चलो स्टार्ट करते हैं मैंने ये पॉलाथिन के ओपर वाइट और ब्लैक कलर निकाला है ब्लैक कलर से पहले हम पूरी बोटल पर प्राइमर की तरह थोड़ा सा कलर करेंगे जिसे की बोटल अच्छी से दिखने लगे नीचे का बेस हमारा कवर हो जाए जैसे मैंने ये करके सुखा के रखी हुई है इ इसके उपर हमने काम करना है जिसे ब्लैक और हलका सा वाइट की टॉन दी और इसके उपर हमने काम करना शुरू गया प्रेंड्स आपको मेरी पहली वीडियो कैसी लगी आप मेरी वीडियो को जादे से अगर अच्छी लगी है तो भी नहीं आपने मेरी वीडियो को जादे से जादे लाइक और शेयर कीजिए जिससे आपको आगे की जो वीडियो में मैं काम करके दिखाऊंगी वो आपको पता लगता रहे इसमें इसी तरह से लाइट एंड डार का कॉमिनेशन अपने आप चलता चला जाएगा हम इसमें थोड़ा सा वाइट कलर वह निकाल लेते हैं इसी तरह इसी सीरीज में आपको डिकोपैस से पेपर मैसी से आपको और भी नहीं नहीं चीजिस बनाना सिखाऊंगी इस तरह से इसको पूरी की पूरी बोटल को इस तरह से लाइट एंड डार्क में कमप्लीट करना है यह देखिए जब यह थोड़ा सा ड्राई हो जाए फिर इसको पर हमने डिजैंस बना लें हम इस तरह की खाली बोटल पर बहुत काम कर सकते हैं दिको पैस का काम करना सिखाऊंगी पेपर मैशी का काम करना सिखाऊंगी वह भी बहुत कुछ करना सिखाएंगे इसलिए आप मेरी वीडियो को जादे से जादे लाइक एंड शेयर कीजिए जिससे आपको नई नई वीडियो का पता चलता रहे इस तरसिस में टी का लुप देना है अब फ्री हैंड काम हाथ चला सकते हैं तो फ्री हैंड कीजिए या पैंसिल से जब सुखने के बाद बुटल के उपर पैंसिल से हलका सा ड्रोप लीजिए और उसके उपर आप काम कर सकते हैं और इस तरसे आपने इस पर करना है। और आप चाहे तो पैंसिल की बैक से ब्रस की बैक से इस पर हलकी हलकी सी डोट लगा सकते हैं या टूद ब्रस से भी आप इसके उपर काम कर सकते हैं कर दो दो प्रस को कि अगया है अगर अच्छी लगी है तो आप इसको जाते से ज़्यादे नाइक शेयर जरूर कीजिए थैंक यूँ